नमस्कार, मैं अनुराग, आप लोग देख रहे हैं pomtoy Anurag YouTube channel। दोस्तों, आज का वीडियो बड़ा ही खास होगा क्योंकि जिस तरीके से, जिस सिस्टमैटिक ऑर्डर में मैं आपको होममेड वेज डाइट के बारे में बतलाऊंगा, ऐसा आप लोग को जल्दी देखने के लिए नहीं मिलेगा। दोस्तों, आप में से कई सारे लोग वेजिटेरियन हैं, मतलब कि वो सिर्फ साग सब्जी खाते हैं, वो मीट मांस वगैरह नहीं खाते हैं। और इसके वजह से जब भी वो डॉग रखते हैं तो बड़ा ही टेंशन में आ जाते हैं कि उनको घर का खाना क्या-क्या दे, क्योंकि आपको पता है कि डॉग को प्रोटीन की आवश्यकता होती है। यदि आप लोग सही मात्रा में प्रोटीन नहीं देते हो तो आपके डॉग का जो वेट है वो कम होने लगता है, उसका भूख चला जाता है और बॉडी से बहुत सारे बाल गिर जाते हैं और वो अल्टीमेटली बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाता है। तो ये सब सोच करके आप लोग काफ़ी टेंशन में आ जाते हो कि उसको मीट, अंडा या फिर मछली की जगह और सब क्या दे सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको केवल प्रोटीन ही नहीं बाकी सारे न्यूट्रिएंट के बारे में बताऊंगा और किस-किस फूड में मिलता है ये भी मैं आपको बताऊंगा। बाकी न्यूट्रिएंट का यदि मैं बात करूं तो vitamin, protein, carbohydrate, fats, water और सबसे लास्ट में फाइबर, क्योंकि फाइबर भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपके डॉग में, क्योंकि इसका कमी यदि हो गया तो आपके डॉग में डाइजेशन और कॉन्स्टिपेशन देखने के लिए मिलेगा, मतलब कि सही तरीके से पॉटी नहीं होगा। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में चलिए मैं आपको एक एक करके बतलाता हूँ। लेकिन दोस्तों, उससे पहले मैं आप लोगों को कॉन्ग्रेचुलेसन कहना चाहूँगा, क्योंकि जो भी लोग वेज डाइट के बारे में सोच रहे हो या फिर खुद भी एक वेज बन रहे हो, वेजिटेरियन बन रहे हो, तो ये आपके बॉडी के लिए और साथ ही साथ इस इन्वायरमेंट के लिए काफ़ी ज़्यादा सेफ है। और यदि हम कंपेयर करें एक वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन के बारे में, तो जो भी वेजिटेरियन होते हैं वो कंपेरेटिवली ज़्यादा healthy होते हैं और ज़्यादा दिन तक जीते हैं। और यदि आप लोग भी healthy बनना चाहते हो और इन्वायरमेंट को सेफ रखना चाहते हो तो आप लोग नॉन वेज को छोड़िए और वेज की तरफ जाइए। लेकिन दोस्तों, यहाँ पे एक थोड़ा सा कंफ्यूजन आ जाता है, क्योंकि डॉग एक कार्निवोरस एनिमल है। यदि आप लोग एक शेर को पकड़ोगे और बोलोगे कि भाई ये इन्वायरमेंट के लिए और तुम्हारे बॉडी के लिए बहुत ही अच्छा है, तुम आज से सब कुछ साग सब्जी खाने लग जाओ, तो ये ऐसा नहीं हो सकता है। बट ये गुड न्यूज़ है कि डॉग कार्निवोर्स के साथ साथ ऑमनीवोर्स है, मतलब कि हम लोगों ने उसको इस तरीके से जनरेट किया है या फिर इस तरीके से अपने साथ उसको पाला है कि वो बाकी सारे वेज फूड को भी अच्छे तरीके से डाइजेस्ट कर सकता है और काफ़ी अच्छे तरीके से रह रहे हैं। कई सारे लोग तो अपने डॉग को वेज डाइट ही रखते हैं। तो दोस्तों, ये वीडियो बड़ा ही खास होगा, इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो आ गए आप लोग, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम प्रोटीन के बारे में बात कर लेते हैं, फिर फैट, फिर कार्बोहाइड्रेट, विटामिन, वाटर और लास्ट में फाइबर के बारे में बात करेंगे। दोस्तों आप लोगों को ये कंफ्यूजन होगा कि मैं ये सारे फूड के बारे में क्यों आपको बतला रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों आप लोग बस इतना सोचते हो कि मैं अपने डॉग में यदि केवल प्रोटीन दूंगा तो वो काफ़ी ज़्यादा healthy हो जाएगा, मोटा हो जाएगा और दिखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत हो जाएगा। लेकिन दोस्तों आपको ये पता होना चाहिए कि हमारा Body बहुत ही अच्छे तरीके से बना हुआ है और हर ऑर्गन का अलग-अलग काम है। दोस्तों जो हम प्रोटीन अपने Body में लेते हैं या फिर डॉग अपने Body में लेते हैं, उसको यूटिलाइज करने के लिए कोई और भी न्यूट्रिएंट चाहिए, जैसे कि कार्बोहाइड्रेट चाहिए और कुछ और मिनरल्स चाहिए जो कि Body के टिश्यू को और भी ज़्यादा एक्सेलरेट करता है ताकि वो प्रोटीन को एब्जॉर्ब कर पाए और प्रोटीन के क्वालिटी को और भी ज़्यादा इंक्रीज कर पाए। इसलिए बाकी सारे फूड को भी देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो दोस्तों चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं प्रोटीन के बारे में। दोस्तों प्रोटीन को Body बिल्डिंग न्यूट्रिएंट कहा जाता है। यह पपी में ज़्यादा ज़रूरत होता है कंपेरेटिवली एडल्ट डॉग में। अब दोस्तों हमारे पास जो प्रोटीन का ऑप्शन आता है वो आता है चिकन, एग, मीट, लेकिन इस वीडियो में हम केवल वेज के बारे में बात करेंगे। तो हमारे पास मल्टीपल ऑप्शन है जो कि आप लोग चूज कर सकते हो एक प्रोटीन के लिए। तो दोस्तों चलिए एक एक करके मैं आपको बतलाता हूं। लेकिन दोस्तों कई सारे डॉग फूड थे जिसका नाम मैंने लिख लिया है ताकि एक भी मिस ना हो, और बाद में यदि कोई मुझे याद आता है तो उसका नाम मैं अपने Instagram और फेसबुक पे अपडेट कर दूंगा। तो चलिए दोस्तों सबसे पहला जो नंबर है प्रोटीन के क्वांटिटी में वो है ओट, फिर है कॉटेज चीज़, फिर है कर्ड जिसको बहुत सारे लोग योगर्ट बोलते हैं, फिर आता है मिल्क। दोस्तों यदि आपके डॉग में मिल्क से कोई भी एलर्जी नहीं है, मतलब कि मिल्क देने के बाद उसको वॉमिटिंग नहीं हो रहा है, डायरिया नहीं हो रहा है, उसके स्किन में रैशेस या फिर इचिंग नहीं हो रहा है, तो आप लोग अपने डॉग को मिल्क दे सकते हो। और जो सेफ क्वांटिटी माना गया है मिल्क का वो 100 ग्राम दिन भर में दे सकते हो। 100 ग्राम मिल्क में लगभग 1 से 2 ग्राम तक लैक्टोज होता है जो कि डॉग के लिए सेफ है। अब दोस्तों इसके बाद आप लोग ब्रोकली दे सकते हो, यहाँ पे आप लोग को इमेज दिखाई पड़ रहा होगा। इसके बाद आप लोग पंपकिन दे सकते हो। पंपकिन में प्रोटीन के साथ साथ बाकी कई सारे मिनरल्स हैं जो कि आगे मैं आपको बतलाऊंगा। अब दोस्तों 7 में है पीनट। आप लोग इसको एज ए ट्रीट यूज कर सकते हो, बट खाने में ज़्यादा मात्रा में मत दीजिए, एज ए ट्रीट यूज कीजिए। अब 8 नंबर पे है सोया बडी। ये भी बहुत ज़्यादा पॉपुलर है और कई सारे डॉग फूड ब्रांड में ये सोया बडी यूज होता है। और इसके लिए मैंने एक स्पेसिफिक वीडियो भी बनाया था लगभग आज से 2 से 3 मंथ पहले, और लगभग 1 से 2 लाख लोगों ने उसको देखा है और काफ़ी ज़्यादा अच्छा वीडियो रहा है। अब दोस्तों इसके बाद आप लोग ड्राइड बीन्स भी यूज़ कर सकते हो, इसमें भी काफ़ी अच्छे मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है। अब दोस्तों यहाँ पे एक फन फैक्ट है, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि जो एग होता है, अंडा होता है, वो शाकाहारी होता है।
आप लोग का क्या कहना है कमेंट करके बताओ कि अंडा शाकाहारी होता है या फिर मांसाहारी होता है। चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं फैट के बारे में। अब दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे लोगों का ये मानना है कि फैट डॉग के लिए ज़रूरी नहीं है, लेकिन दोस्तों स्मॉल क्वांटिटी में फैट भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है dogs के लिए, क्योंकि फैट ही डॉग को Fatty acids पहुंचाता है। और Fatty acid का क्या काम है आप लोगों को पता ही होगा कि उसके हेयर स्किन को काफ़ी अच्छा रखता है, और साथ ही साथ जो Fatty acid होता है वो डॉग के Body में जो बैड बैक्टीरिया बन रहा है उसको किल करता है, और कोई इंजरी है तो उसको जल्दी से हील करने में मदद करता है। इसलिए बहुत सारे लोग सप्लीमेंट यूज करते हैं Fatty acid का। यहाँ पे आपको Nutricoat advance दिखाई पड़ रहा होगा। यदि डॉग में हेयर फॉल होता है या फिर और भी कुछ होता है तो लोग ये Nutricoat advance यूज कर सकते हैं। इसमें omega three, omega six fatty acid होता है। इस पर भी मैंने एक स्पेसिफिक वीडियो बनाया था, लगभग 50 से 60 हज़ार लोगों ने देखा और सबको काफ़ी अच्छा मदद मिला है। आप लोग भी चाहो तो इस सप्लीमेंट को बाय कर सकते हो, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। अमेजन पे आपको ओरिजिनल प्रोडक्ट मिल जाएगा। और यदि Fatty acid का कमी होता है Body में तो फिर डैंड्रफ होता है, ड्राई स्किन होता है, स्किन लीसेंस होने लगता है, तो ये सब प्रॉब्लम होता है। इसके लिए आप लोग सप्लीमेंट यूज कर सकते हो, या फिर मैं होममेड कुछ डाइट बतला रहा हूँ, आप लोग उसको भी यूज कर सकते हो। अब दोस्तों मैं आपको एक मोबाइल एप्लीकेशन के बारे में बतलाना चाहूँगा जिसके अंदर आपको कई सारे डॉग के बुक मिल जाएंगे, जैसे कि उसको डाइट क्या देना चाहिए, पार्वो वायरस हो गया तो उसके बाद उसका डाइट क्या होना चाहिए, ट्रैवलिंग गाइड हो गया, बहुत सारे टाइप के आपको बुक अफोर्डेबल प्राइस पर मिल जाएंगे। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, और यदि नहीं हो पाया तो मैं आपको नहीं भी डाल सकता हूं, बट अगर हो गया तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में। दोस्तों सबसे पहला नंबर पर जो फैट में आता है वो चीज़ है, फिर आप लोग ऑलिव ऑयल यूज़ कर सकते हो, फिर कोकोनट या फिर कोकोनट ऑयल यूज़ कर सकते हो, फिर फुल फैट योगर्ट मतलब कि दही यूज़ कर सकते हो, फिर फ्लैक्स सीड आप लोग यूज़ कर सकते हो। फ्लैक्स सीड बहुत सारे डॉग फूड में यूज़ होता है, अच्छे अच्छे ब्रांड के डॉग फूड में यूज़ होता है, ताकि Fatty acid उसको प्रोवाइड कर पाए। फिर इडामेम आता है, आप लोग यहाँ पे पिक्चर देख सकते हो। आप लोग कमेंट करके बताइए कि इसका हिंदी नाम क्या है। मुझे विश्वास है कि कई सारे लोगों को इसका नाम नहीं पता होगा। अब दोस्तों जो सेवन नंबर पे है वो सनफ्लावर सीड आप लोग यूज़ कर सकते हो, और एट नंबर पे है पंपकिन सीड। ये पंपकिन जो सीड है ये कई सारे काम में आते हैं, एक तरीके से नेचुरल डिवॉर्मर भी है, इसमें अच्छा मात्रा में प्रोटीन भी मिल जाता है और फैट भी मिल जाता है। अब दोस्तों हम तीसरे नंबर पे बात करेंगे vitamin के बारे में। Vitamin कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके डॉग में आप लोग अच्छे तरीके से जानते हो। दोस्तों जितने भी विटामिन्स होते हैं वो डॉग के टिश्यू को रिपेयर करता है, साथ ही साथ उसके विजन को इम्प्रूव करता है, देखने की शक्ति को इम्प्रूव करता है, और साथ ही साथ उसका जो इम्यून सिस्टम है, बीमारियों से लड़ने की क्षमता है, उसको काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करता है। इसलिए कई सारे फूड हैं होममेड फूड जिसको आप लोग यूज कर सकते हो ताकि आपके डॉग में काफी अच्छे मात्रा में विटामिन्स मिल पाए। दोस्तों विटामिन्स कई सारे फूड में मिलता है, मैं उसका नाम आपको एक एक करके बतला दे रहा हूं ताकि आप लोग उसको डिसाइड करके डॉग को दे सकते हो।
सबसे पहला है ग्रीन बीन्स, फिर है काले, फिर है कैबेज, फिर है ब्रोकली, फिर है कॉलीफ्लावर, कुकुम्बर, ग्रीन बीन्स और फिर है लौकी, और उसके बाद आप लोग पंपकिन को भी यूज़ कर सकते हो। और बीन्स आता है इस टाइप का जिसको हम लोग सीम बोलते हैं, और भी कई सारे टाइप के ग्रीन वेजिटेबल्स आते हैं। जो जो मुझे याद आते रहेगा उसको मैं अपने Instagram और Facebook पेज पे अपडेट कर दूंगा, इसलिए आप लोग हमारे Instagram पेज को भी लाइक कर लीजिएगा। अब दोस्तों बहुत सारे ऐसे फ्रूट्स हैं जिसको कि आप लोग यूज़ कर सकते हो एज ए ट्रीट अपने डॉग के लिए, और ये काफ़ी अच्छे मात्रा में न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करेंगे आपके डॉग के लिए। सबसे पहला है बनाना, फिर है चेरीज, फिर है मेलन जैसे कि मस्क मेलन, फिर है ripe tomato, strawberry, blackberries, kiwi आप लोग यूज़ कर सकते हो, पंपकिन भी आप लोग यूज़ कर सकते हो, पंपकिन भी एक टाइप का फ्रूट ही है, और फिर वाटरमेलन भी आप लोग यूज़ कर सकते हो। तो दोस्तों ये सारे फ्रूट आप लोग यूज़ कीजिए एज ए ट्रीट अपने डॉग में, या फिर उसके फूड में आप लोग मिक्स कर दीजिए। अब दोस्तों एक पपाया भी है जो कि मैं अपने पेट पे यूज़ करता हूँ पर्सनली। पहले तो पपाया को अच्छे तरीके से काट देता हूँ, फिर एग के साथ मिक्स करके चावल में मिक्स करके हल्का सा दही ऐड कर देता हूँ, फिर मैं अपने डॉग को देता हूँ। कभी-कभी मैं ऐसा भी देता हूँ। ये आपके डॉग के लिए शानदार फूड भी हो गया, उसको काफ़ी अच्छा मज़ा भी आएगा खाने में और बहुत सारा न्यूट्रिएंट भी उसको मिल जाएगा। तो ये दोस्तों ये रहा विटामिन्स के लिए। दोस्तों जब भी आप लोग घर का खाना यूज़ करते हो तो दोस्तों सही मात्रा में उसको प्रोटीन मिले ना भी मिले, ऐसा भी हो सकता है। तो मार्केट में बहुत सारे टाइप के Multivitamin आते हैं जिसको आप लोग यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे आपको दिखाई पड़ रहा होगा, इसको वेलकोट का सिरप बोलते हैं, पास वाले पेट शॉप में आपको मिल जाएगा। यहाँ पे आपको जिप बिट दिखाई पड़ रहा होगा, इसका भी रिस्पॉन्स और कस्टमर रिव्यू काफ़ी अच्छा है। अगर ये अवेलेबल होगा अमेजन पे तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप लोग अमेजन से ओरिजिनल प्रोडक्ट बाय कर सकते हो। अब दोस्तों चलिए मैं आपको कार्बोहाइड्रेट के बारे में बतलाता हूँ। कार्बोहाइड्रेट बहुत ज़्यादा जरूरी होता है डॉग के लिए। कार्बोहाइड्रेट सारे dogs में अच्छे तरीके से रिक्वायर्ड होता है और साथ ही साथ जो मिल्किंग मदर है उसमें काफ़ी अच्छे मात्रा में कार्बोहाइड्रेट चाहिए। अब दोस्तों मार्केट में बहुत सारे ऐसे वेज डाइट हैं जिसमें काफ़ी अच्छे मात्रा में कार्बोहाइड्रेट पाए जाते हैं। एक एक करके मैं आपको नाम बता देता हूं, आप लोग अच्छे तरीके से देखिए और साथ ही साथ अपने डॉग पे यूज़ कर सकते हो। वो सब मैं अपने डॉग पर भी यूज़ करता हूँ, काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स रहेगा, आपका भी डॉग काफ़ी अच्छे तरीके से खाएगा और काफ़ी मस्त दिखेगा। दोस्तों कार्बोहाइड्रेट के लिए आप लोग यूज़ कर सकते हो ओट, उसके बाद आप लोग यूज़ कर सकते हो बनाना, फिर स्वीट पोटैटो, बहुत सारे डॉग फूड में ये यूज़ किया जाता है। अब दोस्तों फोर्थ नंबर पे है बीट रूट, आप लोग इसको यूज़ कर सकते हो। फिर फिफ्थ नंबर पे है ब्लूबेरीज, सिक्स नंबर पे है एप्पल, फिर है चिक पीज, जिसमें काफ़ी अच्छे मात्रा में प्रोटीन और साथ ही साथ कार्बोहाइड्रेट भी पाया जाता है। और एट्थ नंबर पे है राइस। तो दोस्तों राइस तो बहुत सारे लोग यूज़ करते हैं, आप लोगों को पता ही होगा। और साथ ही साथ आप लोग व्हीट रोटी भी यूज़ कर सकते हो इस तरीके से, ज़्यादा मात्रा में नहीं, बट इसको आप लोग यूज़ कीजिए। इसमें फाइबर भी मिलेगा, प्रोटीन भी मिलेगा, कार्बोहाइड्रेट भी मिलेगा। और दोस्तों जो ब्लूबेरीज होता है इसमें कई सारे टाइप के मिनरल्स पाए जाते हैं, जैसे कि जैसे कि फास्फोरस, मैग्नीशियम और जिंक। ये सब ऐसे न्यूट्रिएंट हैं जो आपके डॉग के Body में calcium को एब्जॉर्ब करने में मदद करता है, वाटर के क्वांटिटी को या फिर वाटर बैलेंस करने में आपके डॉग के Body में मदद करता है। तो आप लोग मिनरल्स का भी अच्छे तरीके से ख्याल रखिए। तो दोस्तों मैंने आपको प्रोटीन, विटामिन, कार्बोहाइड्रेट और फैट के बारे में बतला दिया। अब मैं आपको मिनरल्स के बारे में बतलाऊंगा। दोस्तों मिनरल्स बहुत ही कम मात्रा में रिक्वायर्ड होता है डॉग में, बट ऐसा नहीं है कि मिनरल्स रिक्वायर्ड ही नहीं है। मैं आपको मिनरल्स के बारे में बतलाता हूँ। दोस्तों कुछ ऐसे मिनरल्स हैं जैसे कि फास्फोरस, जिंक, मैग्नीशियम, calcium, जो कि आपके डॉग में काफ़ी अच्छे मात्रा में रिक्वायर्ड होता है कि उसके बोन्स में और साथ ही साथ और भी कई सारे कामों में ये हेल्प करता है। तो कुछ ऐसे फूड हैं जिसमें आपको अच्छे मात्रा में मिनरल्स मिल जाएंगे, जैसे कि एप्पल, बनाना, ब्लूबेरीज और जितने भी मैंने आपको ऊपर फ्रूट बतलाए थे और वेजिटेबल्स बतलाए थे उसमें भी काफ़ी अच्छे मात्रा में मिनरल्स आपको मिल जाएंगे। अब दोस्तों मिनरल्स के लिए बहुत सारे सप्लीमेंट भी आते हैं, जैसे कि मैंने आपको जिप विट बतलाया उसमें विटामिन्स और मिनरल्स भी है, बट स्पेशल यदि आप लोग calcium का मिनरल लेना चाहोगे तो यहाँ पे आपको ओस्टोपेट का मिनरल दिखाई पड़ रहा होगा। ये ओस्टोपेट का जो मिनरल्स है ये आपको ऑनलाइन में जल्दी नहीं मिलेगा, पास वाले पेट शॉप में मिल जाएगा। ये आप लोग परचेज कर लीजिएगा। इसका प्राइस अराउंड सिक्सटी रुपीज़ के आसपास होगा। और यदि आप लोग ऑनलाइन में परचेज करना चाहते हो तो अल्टरनेटिव जो ऑप्शन होगा उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप लोग वहां से परचेज कर सकते हो। अब दोस्तों सबसे लास्ट में मैं आपको फाइबर के बारे में बतलाता हूं। दोस्तों फाइबर एक ऐसा चीज़ है जो आपके डॉग के Body में रिक्वायर्ड होता है ताकि उसके ओबेसिटी को, मोटापा को कंट्रोल कर पाए, साथ ही साथ उसके डाइजेशन को सही कर पाए और कॉन्स्टिपेशन को भी ये रोकता है। इसलिए आप लोग अपने डॉग के फूड में फाइबर की मात्रा को इंक्रीज कीजिए जितना रिक्वायर्ड है उतना। अब दोस्तों कुछ ऐसे फूड हैं जिसमें काफ़ी अच्छे मात्रा में फाइबर पाए जाते हैं, जैसे कि ओट हो गया, फिर ग्रीन बीन्स हो गया, स्वीट पोटैटो और एप्पल हो गया। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। इस वीडियो को बनाने में काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगा है। आप लोग कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा कि ये वीडियो आपको कैसा लगा, और इस वीडियो को लाइक कीजिए, 4000 लाइक्स का एम है मात्र, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि जितने भी लोग वेजिटेरियन हैं उनको हेल्प मिल पाए। और दोस्तों आपको ऐसे ही बहुत सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिलती रहे, इसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरीके के रेड कलर में आपको नीचे सब्सक्राइब मिल जाएगा और बाद में बेल के आइकन को भी जरूर दबा दीजिएगा। दोस्तों हम लोग मिलते रहेंगे बहुत सारे वीडियोस में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।